चैट ट्रांसपर बिना परिशानी के एंडुएड फोन से आईफोन में ट्रांसपर फेल अब नहीं होगा, चाहे डाटा कितना ही बड़ा क्यों नहीं हो, ऐसा क्या है, इतना ही नहीं, फोन को भी रिशेट नहीं करना, और फालतु के जंजट भी नहीं, सिंपल सा है, मूटव उससे भी आसान, अब ध्यान से सुनना, फिर करेंगे भी, एंडुएड फोन में चैट का वैक अप होता है, गूगल ड्राइव में, वहां वो सुरक्सित हैं, और वहां से हम ट्रांसपर करेंगे आपके आईफोन में, वो चाहे नया आईफोन 15 हो, या कोई भी पुराना जो आप पहले से यूज़ कर रहे हो, बस इतना सा है, पर आप उसे देख नहीं सकते, तो आईफोन में कैसे ट्रांसफर करेंगे, बस सारी करपा यहीं अटकी है, उसके लिए हम यूज़ करेंगे आईटू लैब सॉफ्टवेर का, जिसको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं विंडोज या मैक के लिए, डाउनलोड लिट नीचे डिस्केप्शन में, पर करना कैसे है, पहले वो देख लेते हैं, डाउनलोड करने के बाद इसको आपको अपने PC या लैप्टोप में इंस्टाल कर लेना है, प्री ओफ कोस्ट आपको अविलेबल हो जाएगा डाउनलो और सबसे पहले गूगल ड्राइव को आपको लोगिन कर लेना है, जो भी आपकी आईडी है, तो देखिए यहाँ पे आपको दो बैक अप दिखाई दे रहे, आप कौन से बैक अप को रिस्टोर करना चाहते हैं, या डाउनलोड करना चाहते हैं, वो डिपेंड करता है, और सेफ है पूरी तरह से, थोड़ा सा टाइम लेगा, डिपेंडिंग अपोन दा डाटा, अब उसके बाद यहाँ पे यह आपका नंबर पूछेगा, मोबाईल नंबर जो भी है, वो आपको यहाँ पे डालना है, उसके बाद वेरिफाई के उपर क्लिक कर देना है, उसके रखना है, क्योंकि मैंने यहाँ पे मेरे पास अल्रेडी ओफ है, तो यह टर्न ओन दिखा रहा है, आपको इसे ओफ पोजिशन में रखना है, उसके बाद डिसेबल के उपर क्लिक कर दें, और यह नंबर को वेरिफाई करेगा, यह कोड आएगा उस नंबर के उपर, उस और यहाँ पे आप देख सकते हैं, बैकप लिस्ट और रिस्टूर्ट डिवाइस, तो यहाँ पे आप पुरानी बैकप लिस्ट देख सकते हैं, आपके पास देखिए मेरे पास यह बैकप आ चुका है, इसको रिस्टूर्ट डिवाइस करना है, अभी कोई डिवाइस मैंने connect नहीं कर रखा और मैं अपने iPhone को यहाँ पर जैसे ही connect करूँगा simply इसकी cable जो आती साथ में उसके साथ connect करना है it will automatically detect तो देखे इस software की खास feature यह है कि आप चाहें तो इसको Android के उपर backup कर सकते हैं, यह Android के उपर भी करेगा, आप चाहें तो उसको iPhone के उपर कर सकते हैं, यह iPhone के उपर भी करेगा, मैंने दोनों devices को connect और disconnect करके देखा है अब क्योंकि मुझे iPhone के उपर करना है तो मैं यहाँ पर कर दूँगा restore के उपर click उसके लिए अब हमें यहाँ पर find my device को off करना है find my device को off करने के लिए सबसे पहले हमें settings में जाना है जो भी name होता है, उसके उपर हम click करेंगे name के उपर click करने के बाद यहाँ पर देखिए option आएगा find my device और जो उपर की तरफ screen के उपर यहाँ पर find my device है इसको find my device को off कर दें तो find my device अभी यहाँ पर off हो गया है और देखिए screen के उपर भी आ गया है अब देखिए क्योंकि यह trial version के अंदर है आप पूरा download करेंगे key वगेरा डाल के करेंगे तो आप उसमें कर पाएंगे तो यहाँ पे आपको क्या मिलेगा free में यहाँ पे trial version दिया गया है आपकी backup आपको दिखाई दे तो आप इसे purchase कर सकते हैं बर जो price आपको दिख रहा है इस पे नहीं 40% का off मिलेगा अगर आप descriptions में जाके coupon check करते हैं आपके लिए 40% off है और जैसे ही आप coupon apply करेंगे इसके price में वाल आपको दिखाई देगा इतना घर्च किया जा सकता है iPhone users कर सकते हैं क्योंकि chat पर बहुत important होती है अब घरिते वक्त हो सकता है आपके दिमाग में आए कि फाहिदा क्या है तो देखिए यहाँ पर जो सबसे बड़ा benefit इस software का है वो यह कि यह आपके Google Drive के उपर जो backup है उसको उठाएगा जबकि दूसरे software जितने भी है वो डारेक्ट चैट backup उठाते है आपके फोन से तो यहाँ पर फोन का कोई जंजट ही नहीं है मान लीजी आपके पास जो Android फोन है उसका backup आपने ले लिया वहाँ से आप WhatsApp चैट अनिंस्टाल कर सकते है अब आपका backup गूगल ड्राइव के उपर है आपके पास जो पुराना फोन था वो किसी को बेच दिया या आप उसको यूज नहीं कर रहे किसी दूसरे को दे रहे है रिसेट कर चुके है अब आपको कोई समस्या नहीं है क्योंकि आपका backup गूगल ड्राइव के उपर आपको लगातार मिलेगा अब वहाँ से आप जब चाहे इसको ले सकते है अब क्यूश्चन यह आता है कि क्या यह सिक्यूर है तो देखिए यह आपके गूगल ड्राइव की वाट्शप चैट को एकसस कर रहा है गूगल ड्राइव से वो डाउनलोड करता है पीसी के अंदर कनवर्ट करता है सो देट कि उसको आईफोन के अंदर इंस्टाल किया जासके और वो चैट को वहाँ पे बैक अप तियार करता है और इस तरीके से आपकी चैट आईफोन के अंदर मिल जाएंगी पर आप क्यूश्टन कर सकते हैं क्या गूगल ड्राइव से डाटा कूपी करके डारेक्ट आईफोन मी नहीं किया जा सकता तो आंसर है नो पहली बात तो यह कि गूगल ड्राइव के अंदर आपको आपका बैक अप नजर ही नहीं आएगा किसी मेथड से आप उसको अगर एकसेस कर भी पाएंगे तो अगर आप उसको आईफोन के अंदर ट्रांसफर कर देंगे तो वहाँ पे क्योंकि different type की files होती है तो उस वज़े से वहाँ पे वो आपको दिखाई नहीं देंगे तो कोई फायदा उसमें नहीं होगा without wasting time and your data may get crafted डोंट waste your time, money and precious chat अब आपको क्या करना है तो आपको WhatsApp business यहाँ पे download कर लेना है तो कि यह कह रहा है कि WhatsApp not detected there अब आपको आपके iPhone में WhatsApp login कर लेना है login करने के बाद इसको यहीं पे छोड़ते शुरू करते हैं यहाँ पे restoration का process restore बटन दवाएंगे तो यह chats को आपके phone के अंदर restore करतेगा जैसे ही restoration complete होगा phone restart होगा और restart होने के बाद और जब आप WhatsApp को open करेंगे all the chats are there your transfer is successful इस दरीके से आपको पूरी chats अपनी इसके अंदर नजराएंगी इतना ही नहीं डारेक्ट phone to phone Android या iPhone किसी भी तरीके से यह software WhatsApp chats को transfer कर सकता है उनके बारे में भी future videos में हम बात करेंगे यहां पर मैं suggest करूँगा और आपके लिए आपकी chats या chats का backup important है आप उसको खराब करना नहीं चाहते क्योंकि बहुत सारे business persons ऐसे होते हैं जिसको पुराने पुराने backup के जरुरत होती है बहुत सारी memories भी आपके भी message ऐसे होते हैं तो उनको आप खराब करना नहीं चाहते तो I think इतना price क्योंकि आप 87,000 रुपए का एक mobile phone ले रहे हैं 2-3,000 रुपए के उसके case cover के उपर लगा देते हैं तो हो सकता है आपकी chat भी important हो तो उसके उपर कुछ खर्च करेंगी तो कोई जमस्या नहीं because those are important for me आपके लिए हैं तो link नेचे descriptions के अंदर है coupon code apply कीजिए price call कीजिए और आपका कोई भी question या सुजाओ है तो वो भी नीचे comment section के अंदर जोरू लिखतीजिए So this was all about for the day मिलने नेक्स वीडियो में Thank you very much Bye guys